दोस्तों नमस्कार, Bhartiya Rail Yatri चैनल पर आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि अपडेट में मैं आपको बताने वाला हूँ Godda Gomtinagar Express के बारे में। जो Godda Gomtinagar Express है वो अपडेट आपको मैं देता हूँ। आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे मुंगेर के रास्ते चलेगी गोमती नगर गोड्डा व देवघर डिब्रूगढ़ एक्सप्रेस। दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते ही होंगे कि AngaPradesh को इसी साल जो जनवरी 2024 है, इसी साल और जनवरी महीने में ही छः नई ट्रेनों का सौगात मिला है। मैंने अपने बहुत सारे वीडियो में बताया है। जो छः नई ट्रेनें हैं उसमें पहला ट्रेन जो चल चुका Agartala Anand Vihar terminal Tejas Rajdhani express via Malda town Bhagalpur Jamalpur Patna. दूसरी ट्रेन 24 जनवरी से चलने वाली जो है पटना दुमका एक्सप्रेस। उसके बाद देवघर डिब्रूगढ़ एक्सप्रेस जो वाया मतलब कि मोहनपुर हंसडीहा और भागलपुर मुंगेर खगड़िया कटिहार बरसोई न्यू जलपाईगुड़ी होते हुए गुवाहाटी होते हुए डिब्रूगढ़ को जाएगी। दूसरी ट्रेन जो है जो चलने वाली है वो है Godda Gomtinagar Express, जिसके बारे में ये लेटेस्ट अपडेट मैं आपको दे रहा हूँ। उसका रूट भी मैं आपको आगे वीडियो में दिखाऊंगा कैसे चलेगी। Godda Gomtinagar Express का रूट संभवतः गोड्डा से चलकर जो है हंसडीहा, हंसडीहा में इंजन रिवर्स करके फिर भागलपुर, और भागलपुर से फाइनली इस ट्रेन को जो है मुंगेर, सबदलपुर और बेगूसराय, बरौनी, समस्तीपुर होते हुए मुजफ्फरपुर, हाजीपुर, सिवान होते हुए लेके जा सकते हैं, या फिर समस्तीपुर, मुजफ्फरपुर, आगे मोतीपुर, चकिया, मोतिहारी, बेतिया, बगहा, कप्तानगंज, गोरखपुर कैंट होते हुए गोरखपुर से होकर के फिर मनकापुर, बुढ़वल, बाराबंकी होते हुए गोमती नगर जो कि लखनऊ का एक एक्सटेंशन है वहाँ तक लेकर जा सकते हैं। तो जो अपडेट है वो अपडेट में मैं आपको बताता हूँ क्या लिखा है। आप देख पा रहे होंगे कि जो अपडेट है वो आज का ही अपडेट है, 17 जनवरी 2024। तो इसमें लिखा हुआ है कि नए साल में रेलवे ने मुंगेर को दो नई ट्रेन के सौगात दिए। एक ट्रेन जहां भागलपुर मुंगेर बेगूसराय के रास्ते गोमती नगर से गोड्डा के बीच साप्ताहिक चलाई जाएगी, वहीं दूसरी train Deoghar Dibrugarh express Munger Khagaria route से चलेगी। रेलवे बोर्ड के joint director coaching Vivek Kumar Sinha ने द्वारा जानकारी नोटिफिकेशन में इस आशय की जानकारी दी है। इसमें कहा गया है कि गोमती नगर गोड्डा एक्सप्रेस का परिचालन मुंगेर बेगूसराय रेल मार्ग से होगी। यह ट्रेन जमालपुर स्टेशन नहीं जाएगी। बताया गया कि यह ट्रेन सप्ताह में एक दिन चलेगी। गोमती नगर से प्रत्येक शुक्रवार को गोड्डा के लिए रवाना होगी, जबकि गोड्डा से प्रत्येक शनिवार को गोमती नगर से गोमती नगर के लिए प्रस्थान करेगी। गोमती नगर से यह ट्रेन शुक्रवार को अपराह्न पंद्रह बज के पैंतीस बजे गोड्डा के लिए रवाना होगी और आठ चालीस बजे गोरखपुर पहुंचेगी। गोरखपुर सोनपुर बरौनी, गोरखपुर से डायरेक्ट सोनपुर लिख दिया गया है, इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि सोनपुर से गोरखपुर बहुत दूर पड़ता है। इससे दो रूट भी है सोनपुर से, एक सिवान होकर के है और एक मुजफ्फरपुर होकर के है। तो किस रूट से जाएगी, मुजफ्फरपुर बेतिया होकर जाएगी कि सिवान होकर जाएगी, ये बताए तो ज़्यादा बढ़िया आएगा। सोनपुर बरौनी मुंगेर के रास्ते दूसरे दिन पूर्वाह्न ग्यारह बज के दस बजे गोड्डा पहुंचेगी। इसी प्रकार गोड्डा से प्रत्येक शनिवार को अपराह्न दो दस बजे गोमती नगर के लिए प्रस्थान करेगी और रविवार को सुबह साढ़े सात बजे गोमती नगर पहुंचेगी। मतलब कि शनिवार को जब ये दो दस बजे प्रस्थान करेगी, दो बज के पाँच मिनट पे दुमका पटना प्रस्थान करेगी दुमका से। तो it means Hansdiha या हंसडीहा के आगे कहीं आसपास दोनों ट्रेनों का जिंग यानी कि आगे पीछे चलाया जा सकता है। जो रूट है वो मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों, उसके पहले आप लोग झारखंडियों का थोड़ा सा करामत देख लीजिए। साहिबगंज में दुर्घटनाग्रस्त होने से बची तेजस राजधानी एक्सप्रेस, जो अगरतला आनंद विहार टर्मिनल तेजस राजधानी एक्सप्रेस चल रही है, उसका स्टॉपेज झारखंड में कहीं नहीं दिया गया। एक तरीके से झारखंड को इग्नोर किया गया। मालदा टाउन बंगाल में पड़ता है, मालदा टाउन के बाद सीधे भागलपुर स्टॉपेज दिया गया है। तो आप ये देख लीजिए कि इसके द्वेष में आकर के वहाँ पे झारखंडियों ने, या फिर आप ये मतलब कि झारखंडी बोलें या फिर आपराधिक तत्व बोलें, आपराधिक तत्व बोलना ज़्यादा सही रहेगा, उन्होंने साहिबगंज के पास इस ट्रेन को क्षति पहुँचाने की कोशिश की, ट्रेन को बेपटरी करने की कोशिश की। कितना शर्म की बात है ये। अपने बिहार में तो खैर ऐसा नहीं है, लेकिन जो भी हो, तेजस राजधानी को कुछ होना नहीं चाहिए। तो आइए दोस्तों, रूट को हम लोग देख लेते हैं। गोड्डा से ट्रेन हंसडीहा आएगी, हंसडीहा में इंजन रिवर्सल होकर बाराहाट आएगी। बाराहाट से फिर ये ट्रेन जो है भागलपुर आएगी, भागलपुर से मुंगेर, मुंगेर से फिर ये ट्रेन सबदलपुर होते हुए फिर लखमनिया और फिर आगे बरौनी को आएगी। बरौनी से फिर ये ट्रेन बछवाड़ा आ जाएगी। देखिए, अगर Bhartiya Rail Yatri चैनल को कोई देख रहा है तो मैं ये प्रपोज़ करूँगा कि समस्तीपुर मुजफ्फरपुर इस ट्रेन को न ले जाया जाए, बल्कि बछवाड़ा से डायरेक्ट हाजीपुर ले जाया जाए, हाजीपुर से सोनपुर ले जाया जाए। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, हाजीपुर से सोनपुर, फिर उसके बाद फिर इस ट्रेन को छपरा ले जाया जाए। तो इससे क्या होगा कि भागलपुर से छपरा के लिए एक और ट्रेन की कनेक्टिविटी बढ़ेगी, क्योंकि अभी जो एक अमरनाथ एक्सप्रेस चलती है वो है वीकली एक्सप्रेस, लेकिन वो भी आती है मुजफ्फरपुर घूम के, तो बेकार का मुजफ्फरपुर हर बार रेलवे घुसा देती है हर ट्रेन को, जबकि ये वाला ट्रेन डबल और इलेक्ट्रीफाइड ऑलरेडी हो चुका है। तो समस्तीपुर, मुजफ्फरपुर, फिर हाजीपुर, बिना मतलब का मुजफ्फरपुर में ट्रैफिक बढ़ाना, समस्तीपुर में ट्रैफिक बढ़ाना, ये रेलवे का कुछ समझ नहीं आता है इस तरीके से क्यों किया जाता है। मुजफ्फरपुर को बहुत सारी ट्रेन है भाई, अगर रेलवे कोई देख रहा है तो इस तरह का चुतियाप मत करो। हाजीपुर लाए, हाजीपुर से आप यहाँ पे छपरा पर लाइए और छपरा से फिर आप इस ट्रेन को जो है सिवान गोरखपुर लेते आइए। एक तो ये हो गया, या अगर रेलवे को मुजफ्फरपुर लेके जाना ही मुजफ्फरपुर से बहुत ज़्यादा प्यार है तो बरौनी से समस्तीपुर मुजफ्फरपुर लाइए और मुजफ्फरपुर से फिर इधर मत लाइए। अगर मुजफ्फरपुर ला रहे हैं तो फिर भगवानपुर होते हुए हाजीपुर लाने का ज़रूरत नहीं है। फिर आप मुजफ्फरपुर से इसको सगौली, नरकटियागंज, बगहा होते हुए गोरखपुर लाइए, जैसे कि भागलपुर गांधीधाम चलती है। हालांकि ये थोड़ा सा टाइम टेकिंग होगा और ये है भी रूरल एरिया का रूट। फिर गोरखपुर से फिर आप इसको ला सकते हैं इस तरीके से, या नहीं तो जैसा मैंने बताया कि सिवान होते हुए आप इसको गोरखपुर लाइए और गोरखपुर से फिर मनकापुर गोंडा होते हुए फिर आप इसको जो है गोमती नगर ले आइए, तो इससे थोड़ा फ़ायदा होगा। यही मैं कहना चाह रहा था, यही है रेलवे रूट। बाकी वीडियो बहुत अच्छी है, मैं जानता हूँ। वीडियो अगर पसंद आई हो वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बहुत ज़्यादा पसंद आया हो तो बिहारियों के साथ वीडियो को शेयर करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। आपने अपना हार्दिक बहुत समय दिया, इसके लिए हार्दिक शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत, जय बिहार।